तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। जैसा कि मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बना के बताया था कि सैमसंग A30s पे एक नया अपडेट आया और एक कमाल का नया फीचर जोड़ दिया गया है। तो आज भी मैं आपको बताने वाला हूँ एक और नए फीचर के बारे में। ये फीचर आपको कहाँ मिलेगा, कैसे यूज़ करेंगे और एक्चुअल में कैसे आप अपने होम स्क्रीन को कस्टमाइज कर सकते हैं, तो आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ सैमसंग A30s के नए फीचर के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले एक ऐप डाउनलोड कर लेनी है जिसका नाम है गुड लक ऐप, जो कि अभी अभी अपडेट के बाद आपको सपोर्ट करना चालू हो गई है, जिसके लिए मैंने आपको एक वीडियो बना के बताया। इसके अंदर जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर जाना है होम अप वाले मॉड्यूल पर। जैसे ही आप होम अप पर क्लिक करेंगे तो वो आपको वहाँ पर ले जाएगा प्ले उसके गैलेक्सी स्टोर पर और आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। इसको डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर इसको ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। इससे आप अपने होम स्क्रीन को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। लाइक कैसे, सबसे ऊपर जाएंगे आप होम स्क्रीन के अंदर, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप होम स्क्रीन पे ऐप देखेंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर लाइक एक रो में आपको 5 ऐप दिखती है। अगर आप चाहते हैं कि इस रो में आपको और ज़्यादा ऐप जाएँ या और ज़्यादा ऐप दिखें तो आप यहाँ पर जा सकते हैं। यहाँ पर जैसे लाइक फाइव इंटू फाइव या सिक्स फाइव इंटू सिक्स जैसे मैंने कर दिया। अब जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो अब आप देखेंगे जो ऐप्स होंगी आपको यहाँ पर ज़्यादा दिखने लग गई, सॉरी होम स्क्रीन पे, जो कि पहले कम आती थी, अब यहाँ पर आपको ज़्यादा ऐप दिखने लग गई। अगर आप चाहते हैं इसको कम करना तो आप इसको यहाँ से कम कर सकते हैं। यही आप ऐप स्क्रीन में भी कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो ऐप स्क्रीन में बढ़ाना चाहें, लाइक ऐप स्क्रीन में फाइव इंटू सिक्स दिख रही हैं तो आप चाहते हैं कि सिक्स इंटू सेवन हो जाए, तो अब जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया, अब आप होम स्क्रीन पर जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ऐप आपकी और ज़्यादा स्पेस कम लेने लगी है। तो आप इसको यहाँ पर ऐसा मॉडिफाई कर सकते हैं। तो अपने हिसाब से आपको इसको मॉडिफाई कर लेना है। उसके बाद नीचे ऐसे ही फेवरेट के लिए जितने भी आप फेवरेट ऐप रखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर मैक्सिमम सिक्स फाइव रहती है, आप जितनी चाहे आप यहाँ से इसको इंक्रीज कर सकते हैं। उसके बाद ये लूप पेज वाला ऑप्शन बहुत प्यारा है। अगर आप देखेंगे, अगर आप ऐप में हैं और अगर आप यहाँ पेज स्वैप कर रहे हैं तो नॉर्मली आपके पेज ऐसे स्वैप हो रहे हैं, आप दूसरे ऐप्स नहीं देख पा रहे हैं। बट अगर आप यहाँ पर लूप वाले इसको आइकन पर क्लिक कर देंगे तो अब अगर आप, आप यहाँ पर स्वैप करेंगे अपने पेज को, आप देखेंगे आपको वीडियो, आपके जो ऐप्स हैं आपको यहाँ पर क्लियरली विजिबल रहेंगी। तो आप उसको यहाँ से ऐड ऑन कर सकते हैं। उसके बाद हाइड ऐप आइकन के लिए है, अगर आप चाहते हैं कि जो ऐप का आइकन है यहाँ से हाइड हो जाए तो आप हाइड कर सकते हैं। लाइक देख रहे हैं जैसे उसके नाम हाइड हो गए, सिर्फ आपको ऐप्स ही ऐप्स दिख रही है, उसमें नाम नहीं पता चल रहा है कि इसमें नाम क्या है, तो आप उसको यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। यहाँ पर आपको फोल्डर के लिए मिल जाएगा। फोल्डर के अगर आप चाहते हैं कस्टमाइज़ करना, यहाँ पर आप फोल्डर में आएंगे तो यहाँ पर आप फोल्डर को भी क्रिएट कर सकते हैं। लाइक यहाँ पॉपअप फोल्डर पे आएंगे तो यहाँ पर आपको ऐसा स्टाइल मिलता है, आप उसका कलर चेंज कर सकते हैं। लाइक यहाँ पर आप जो भी कलर है फोल्डर का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, या फिर उसका जो नेम है जो उसकी राइटिंग चेंज कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर पूरा यहाँ से उसका लेआउट को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं और चाहे तो ट्रांसपेरेंसी को भी यहाँ से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ऐसे ही यहाँ पर नीचे आएंगे तो फोल्डर टाइटल सेक्शन भी है, जो आप उसको भी यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं। आपको वहाँ सजेशन मिल जाएंगे इस ऐप के नाम, तो ये ज़्यादा मेरे को काम का नहीं लगा कि साइज़ वाइज फोल्डर का, ये मुझे इंपॉर्टेंट नहीं लगा। उसके बाद यहाँ पर जो सबसे काम का जो फीचर है यहाँ पर ये है आपका शेयर मैनेजर पे आएंगे। अगर आप शेयर मैनेजर पे जाएंगे, अगर आप किसी को देखे बताता हूँ कैसे, लाइक मैं यहाँ गैलरी में आ गया हूँ और अगर मैं अपनी वीडियो को यहाँ पर करता हूँ शेयर पे क्लिक, जैसे ही मैं शेयर पे आइकन पे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको बहुत सारे आइकन्स दिख रहे हैं। लाइक यहाँ पर लिंक शेयरिंग का ऑप्शन मिल रहा है, नियर बाय शेयर मिल रहा है, यहाँ पर क्विक शेयर का ऑप्शन मिल रहा है, एंड बहुत सारी यहाँ पर ऐप्स आपको सजेशन में आ रही हैं। तो इसी को आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसमें होम अप में जाके आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर अगर आप सिलेक्टेड ऐप कर देंगे तो सिर्फ जो आप, आप सिलेक्ट करके रखेंगे वही ऐप आपको वहाँ पर दिखाई देंगी और सारी ऐप वहाँ से हट जाएंगी। यहाँ पर आप हाइड और एट फर्स्ट और सब यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही अगर उसके नीचे आएंगे, अगर आप चाहते हैं जो शेयरिंग डिटेल वाला ऑप्शन है ऊपर दिखता है वो नहीं दिखे तो वो हट जाएगा। जो ऊपर आपको दिखता है ना ऐप वो पूरी वहाँ से हट जाएगी और लोकेशन वाला आइटम है वो भी हट जाएगा। ऐसे ही अगर आप ये शेयर लिंक लिखा है और नियर, नियर बाय शेयर लिखा है वो हटाना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हाइड कर देंगे तो हट जाएगा। अगर आप सिर्फ शेयर लिंक चाहते हैं वो दिख जाएगा। अगर आप चाहते हैं सिर्फ नियर बटन दिखे तो वो दिख जाएगा। आप यहाँ से उसका मॉडिफाई कर सकते हैं। क्विक शेयर वाला ऑप्शन अगर आप नहीं चाहते, नहीं दिखे तो वो भी हटा सकते हैं यहाँ से। और शो डायरेक्ट शेयर वाला ऑप्शन ये तो ऑलरेडी था, वहाँ से कर सकते हैं। और ऐड कर सकते हैं यहाँ पर कुछ लोगों के नाम जिसको आप डायरेक्टली वहाँ पर आपको शेयरिंग के लिए ऑप्शन मिल जाए। तो ये बहुत काम का फीचर है। उसके बाद जो सबसे मेन फीचर है वो है टास्क चेंजर का। यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, अगर आपने टास्क चेंजर को मैं बंद कर देता हूँ और अगर मैं रिसेंट ऐप खोलूंगा तो आप देखेंगे आपको सारी रिसेंट ऐप ऐसे मिलती है, बट आप, आप यहाँ पर उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से। यहाँ पर आपको मिलेगा लिस्ट वाला ऑप्शन। अगर मैं लिस्ट पर क्लिक करूँगा तो आपको सब ऐसे ऐसे मिल जाएंगे जो कि ऑलरेडी पहले ही मिलते हैं। और उसके बाद अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ग्रिड में, जो कि मुझे बहुत पसंद है, आप ग्रिड में देखेंगे तो ये ऐसे आपको यहाँ पर दिखने वाला है। ग्रिड के अंदर आप देख रहे हैं कितना शनन यहाँ पर बहुत प्यारा लगता है ये वाला ऑप्शन तो मुझे। उसके बाद यहाँ पर आप कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप ग्रिड को अगर चाहते हैं कि मिनी में दिख जाए तो आपको यहाँ पर छोटे से दिख जाएंगे, आपको छोटे छोटे दिखने लगेंगे। आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। चाहते हैं कि ऐप का जो लेवल है, ऊपर जो नाम है ऐप का वो दिख जाए, कैसे? अगर आप यहाँ पर देखेंगे आपको अभी ऐप का कोई नाम नहीं दिख रहा है, खाली आइकन दिख रहा है। अगर आप चाहते हैं ऐप का नाम भी दिखे तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए ऐप लेवल, तो आपको वहाँ पर ऐप के नाम भी दिखना चालू हो जाएंगे। सेम ऐसे ही अगर आप चाहते हैं सर्च का बार नहीं दिखे तो आप सर्च बार हटा सकते हैं, रिकमेंडेड ऐप भी हटा सकते हैं। तो आप यहाँ सबसे सब चीज़ों को हटा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एक और फॉर्मेट मिलेगा स्टैक का। आप स्टैक का भी ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। कैसे? आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सब स्टैक वाइज आपको दिखेंगे, बिल्कुल सीक्वेंस वाइज आपको ऐसे यहाँ पर दिखने लग जाएंगे। यहाँ पर आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं मिनी, मिनी मोड में भी, तो ये भी आपको मिनी मोड में दिख जाएगा। सेम ऐसे ही यहाँ पर आपको centre the currently running app, जो भी रनिंग ऐप होगी वो सब आपको सेंटर में मिलने लग जाएंगी। तो ये सब चीज़ें आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको वर्टिकल लिस्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, तो आप वर्टिकल लिस्ट वाइज भी कर सकते हैं। ऐसे वर्टिकल लिस्ट वाइज भी आप इसको अरेंज कर सकते हैं। वर्टिकल लिस्ट में आपको एक और यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा सर्कुलर लिस्ट, तो आप यहाँ पर उसको यहाँ से अरेंज भी कर सकते हैं सर्कुलर लिस्ट में करके कि सर्कल में आ जाए, ये सर्कल वाइज यहाँ पर आपको आने लग जाएगा। सेम ऐसे ही आपको यहाँ स्लिम लिस्ट का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पर भी आप स्लिम लिस्ट वाइज कर सकते हैं, तो आपको ये सीक्वेंस वाइज यहाँ पर दिखने लग जाएंगे ऐप, जो कि बहुत शानदार ऑप्शन दिया है। टास्क चेंजर का तो मुझे बहुत ही प्यारा ऑप्शन लगा। यही नया अपडेट था, या बोल सकते हैं यही नए फीचर्स है जो कि मैंने आपको बताया। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में इसके सारे कवर गुड लक के जो जितने भी हैं एक एक करके कवर करने की कोशिश करूंगा। अगर इकट्ठे करूंगा तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, इसलिए मैं एक एक करके बताने वाला हूं। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं दोस्तों। और हो सके तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक you.